Hello friends, welcome to our channel woman in wonderland. So आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। तो आज हम देखेंगे काले चने की सब्ज़ी, मराठी में हरभरे बोलते हैं। तो बार बार हरी सब्ज़ी खाकर हमारा मन नहीं करता, इसलिए आज हम होटल में जैसी करी बनती है वैसे ही हम बनाएंगे। लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़ा मिक्स बनाया है, जैसे कि साउथ इंडियन और थोड़ा सा थोड़ा सा महाराष्ट्रियन मिक्सअप किया है मैंने यहाँ पे। जैसे स्टेट चेंज होता है वैसे हमें अलग-अलग रेसिपीज़ ट्राई करने को मिलती है, इसलिए मैंने सोचा थोड़ा दोनों मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा अलग टेस्ट दिया है, तो चलिए देखते हैं मैंने ये सब्ज़ी कैसी बनाई है। मैंने यहाँ पे एक कप चना लिया था, उसको अच्छे से वॉश कर लिया। उसके बाद उसको नाइट तक रात भर जो है सोक करके लिया था। मॉर्निंग में फिर से उसको वॉश करके लिया और बाद में ऐसे रखा था। तो देखिए ऐसे हो जाते हैं। फिर यहाँ पर मैंने कोकोनट, गार्लिक और जिंजर की पेस्ट बनाई थी, उससे भी बहुत अच्छी टेस्ट आती है। यहाँ पर मैंने टमाटर की भी पेस्ट बनाई थी, तो वो टमाटर मैंने उबाले नहीं थे, ऐसे ही पेस्ट बना कर लिया था। तो एक कटोरी लिया है मैंने। उसके बाद यहाँ पे दो बड़े ऑनियन की पेस्ट बनाई थी, तो ऐसे ही डायरेक्टली पेस्ट बना कर लिया है मैंने। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है धनिया, जो सब्ज़ी में हम डालते तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। उसके बाद यहाँ पे मैंने सब खड़े मसाले लिए हैं जो मार्केट में इजीली अवेलेबल है और हम बिरयानी या कौन सी भी सब्ज़ी में हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है कुकर, अभी उसमें मैं पानी ऐड करूँगी थोड़ा सा। पानी थोड़ा ज़्यादा डालना है क्योंकि चने उबलने के बाद थोड़े फूल जाते हैं, इसलिए थोड़ा सा पानी ज़्यादा ऐड करना है उसमें। उसके बाद यहाँ पे मैंने डाला है नमक, स्वादानुसार नमक डालना है हमें। उसके बाद यहाँ पे खड़ा मसाला डाल रही हूँ मैं एक एक करके, तो आपको दिखा रही हूँ। तो इससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी में। तो ये सब यहाँ पे मैं एक एक करके डाल रही हूँ। अलग-अलग तरीके की सब्ज़ी बन सकती है ये, लेकिन मैंने इस टाइप की बनाई है तो थोड़ा अलग करके देखा मैंने, तो बहुत ही अच्छी बनी थी। उसके बाद यहाँ पे मैंने चने डाले हैं। ये सब डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि नमक सभी चने में मिक्स हो जाए। उसके बाद यहाँ पे मैं कुकर का लीड पैक कर देती हूँ और यहाँ पे दो तीन सीटियाँ लेनी है हमें। कुकर को मैं साइड में रख देती हूँ। अभी यहाँ पे मैं एक बर्तन लिया है, उसमें मैंने ऑयल डाला है, तो ऑयल पहले गरम कर लेना है, तो उसके बाद ही हमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं। तो यहाँ पे मैंने जीरा ऐड किया है। उसके बाद यहाँ पे जो आखे खड़े मसाले हैं तो यहाँ पे मैंने ऐड किए हैं, थोड़ा मिक्स कर देती हूँ, तो इससे बहुत ही फ्लेवर अच्छा आता है। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है ऑनियन का पेस्ट। ऑनियन का पेस्ट किया है इसलिए वो जल्दी ब्राउनिश हो जाएगी, तो इसको मैं अभी थोड़ा सा मिक्स कर लेती हूँ। तो देखिए आपको दिख रहा होगा।
अब ये थोड़ा सा मिक्स होने के बाद इसमें मैं थोड़ा सा नमक डालती हूँ, क्योंकि हमने चना उबालने के टाइम भी डाला था, लेकिन ये ऑनियन जल्दी गल जाने के लिए हमने थोड़ा सा डाला है। उसके बाद यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ टमाटो प्यूरी, उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ अभी मैं। तो बहुत ही अच्छी बनने वाली है हमारी सब्ज़ी और बहुत ही हेल्दी रहती है। जिनको चना अच्छा नहीं लगता तो ऐसे अलग-अलग तरीके से हम ट्राई करते रहते हैं। तो देखिए ऑयल थोड़ा सा छोड़ दिया है। अभी इसमें मैं कोकोनट गार्लिक और जिंजर की पेस्ट ऐड की है मैंने यहाँ पे। इसे भी अच्छी तरीके से अभी मिक्स कर लेना है और जब तक ये पक नहीं जाता, जैसे वो खुद ऑयल नहीं छोड़ता, तब तक हमें ये भूनना है ऐसे ही। अभी इसको ऐसे टाइम लगेगा, इसलिए मैं इसके ऊपर एक प्लेट रख देती हूँ जिससे ये जल्दी पक जाएगा। तो यहाँ पे मैं एक प्लेट रख देती हूँ जिससे ये जल्दी पक जाएगा अभी। तो ये पाँच दस मिनट ऐसे रखना है इसको। उसके बाद यहाँ पे मैं ये प्लेट निकाल लेती हूँ और चेक कर लेती हूँ कि ये बना है या नहीं। तो थोड़ा सा ऑयल छोड़ दिया इसने, तो इसे अभी मैं मिक्स कर लेती हूँ फिर से। तो देखिए कितने अच्छा मसाला हमारा रेडी हो चुका है। अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी हल्दी और उसके बाद यहाँ पे रेड चिली पाउडर ली है मैंने दो चम्मच। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है काला मसाला जो घर पे मैंने बनाया था वो डाला इसमें। तो वो स्वादानुसार लेना है आपको, आपको कितना स्पाइसी चाहिए। उसके बाद ये chole मसाला लिया है मैंने, तो ये ज़्यादा तीखा नहीं रहता, ये सिर्फ इसका फ्लेवर आता है, तो आप ये कम ज़्यादा कर सकते हो। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ मैं। तो बहुत ही अच्छी बनने वाली है हमारी ये सब्ज़ी और बहुत ही हेल्दी रहती है। जिनको सब्ज़ी पसंद नहीं आती तो वो कोई कोई उसको उबाल के मॉर्निंग में ऐसे ही खा लेते हैं, तो वो भी बहुत हेल्दी रहती है। तो इसके ऊपर अब मैं प्लेट रख देती हूँ, तो अच्छे से ये पक जाएगा। उसके बाद मैं इसकी प्लेट निकाल लेती हूँ पाँच मिनट के बाद। तो देखिए ऑयल छोड़ दिया इसने फिर से मसालों का। तो अभी फिर से मिक्स कर लेती हूँ मैं इसको और फ्लेवर और उसका जो स्मेल है बहुत ही अच्छा आ रहा है। पूरे घर में इसका स्मेल फैल चुका था। उसके बाद यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ चने जो मैंने उबाल लिए थे, अभी इसमें ऐड कर दिए मैंने। तो अभी आपको ये थोड़ा सा इसमें आपको रस्सा दिख रहा होगा, जैसे हम मराठी में आमटी बोलते, लेकिन इसको थोड़ा सा पकने के बाद ये थोड़ा सा gravy उसका गाढ़ा हो जाएगा। तो अभी इसको हम थोड़ा सा उबाल लेते हैं।
तो देखिए आपको ये सब्ज़ी दिख रही होगी। उसके बाद यहाँ पे मैंने डाला है धनिया। धनिया से भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी को। तो ये जो है सब्ज़ी हमने घर पे बनाई है और हम जितना खाए मन चाहे खा सकते। तो देखो हमारी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। तो आज का वीडियो आपको कैसे लगा और बहुत ही हेल्दी रेसिपी आज बनाई है मैंने। तो इस तरीके से मैंने ये सब्ज़ी बनाई थी और हम ऐसे ही बनाते। सो, आज का वीडियो आपको कैसे लगा? अगर अच्छा लगा है तो अच्छा सा एक प्यारा सा कमेंट कर देना, लाइक कर देना और चैनल के लिए न्यू है तो सब्सक्राइब कर देना। और साइड में ही बेल आइकॉन का आइकॉन दिख रहा होगा आपको तो उसको भी प्रेस कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।